हेलो स्टुडेंट्स आसे हम एक नई प्लेलिस्ट इस्टार कर रहे हैं हम लोग ग्रूप थियोरीज पर वीडियोज बनाएंगे यहां पर और ग्रूप थियोरी डिस्टकस करेंगे ग्रूप थियोरी यह काफी important topic है और हर साल ग्रूप थियोरी से almost two questions पूछे जाते हैं एक question टूमार्क्स का और दूसरा चामार्क्स का तो यह topic cover करना बहुत ही important है तो देखिए यहां पर तीन तरह के questions पूछे जाते हैं ग्रूप थियोरी से पहला question जो है वो symmetry elements के बारे में पूछा जाता है दूसरा point groups के बारे में पूछ सकते हैं कोई भी molecule आपको दे दिया है और उसमें क्या point group प्रिजेंट है इसके बारे में question पूछा जा सकता है यह दोनों ही topic हमने अपने पिछले वीडियोस में cover करे हुए symmetry elements और symmetry operations पर मैंने एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है और उसमें पूरे examples भी दिया हैं आप उस वीडियो को देख सकते हैं मैं आप इसका link attach कर दूँँगी और दूसरा point groups point groups के बारे में मैंने दो वीडियोस बनाया हुए है और इन वीडियोस को आप देख सकते हैं तो यह दोनों topic तो आपके cover हो गए हैं तीसरा topic है character table काफी important topic है क्योंकि 4 माग का question तो character table से ही पुछा जाता है और questions काफी basic होते हैं क्योंकि इसमें या तो वो simply पूछ सकते हैं कोई character missing होगा उसके बारे में कोई mullican symbol हो सकता है उसके बारे में पूछ सकते हैं या एक important thing है IR और Raman active modes उसके बारे में पूछा जा सकता है या फिर वो पूछ सकते हैं polarization के बारे में तो सबसे पहले हम यहां पर start करते हैं group क्या होता है वो group के postulates क्या होते है group क्या है एक complete set of operation is called a group हम किसी भी molecule पर जो एक पूरा set operations का apply कर सकते हैं वो पूरे मिलकर क्या बनाते हैं एक group बनाते हैं जैसे कि water molecule है आप जानते हैं कि water molecule में c2b point group present होता है तो water में basically हम 4 symmetry elements present है एक identity c2 axis एक sigma xz vertical plane दूसरा sigma yz vertical plane यह चारों ही elements मिलकर एक point group बना रहे हैं जैसे हमने क्या नाम दिया है c2b point group तो किसी भी elements कोई भी elements जो मिलकर group बना रहे हैं इसके लिए criteria होता है उस criteria को यह जो elements से follow करते हैं तभी एक complete group बनता है एक mathematical group बनता है यह सारी चीज़ें काफी mathematical हैं लेकिन यहाँ पर हम इने easy language में cover करने की कोशिश करेंगी तो देखिए पहला postulate क्या है identity operation must be the member of group जो identity operation है वो किसी भी group का एक compulsory member होता है and it can commute with all the elements and leaves them unchanged और यह हर element के साथ commute करता है और उसे unchanged चोड़ देता है मतलब अगर हमने कोई भी symmetry operation a apply किया और उसके बाद हमने identity apply किया तो वो same होगा अगर हम पहले identity apply करते हैं और बाद में a element को apply करें यह operation को और यह दोनों ही चीज़ें किसके बराबर होगी अगर हम simply सिर्फ a को apply करते हैं उसके बराबर होगी तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ जानना ज़रूरी है कि पहले हम right hand side से लेते हैं यहाँ right hand side वाला operation पहले दिया करते हैं और उसके बाद फिर left की तरफ बढ़ते हुए दूसरे operation को apply करते हैं जैसे कि मानिए हमने पहले c2 axis apply करी molecule पर क्या change आया उसके बाद हमने उस पर यह operation किया identity तो वो same ही होगा कि अगर हम पहले identity operation apply कर दें और फिस c2 axis apply करें और यह दोनों ही चीज़े same होगी अगर हम simply सिर्फ एक c2 axis apply करते है molecule पर right देखिए हम इसे example की मदद से समझ सकते हैं यह हमारे पास हम सबसे simple case यहां पर ले रहे हैं जिससे आपके सारे doubts clear हो जाएं यह water molecule c2b point group अब यहां देखिए दो hydrogen's attached है एक oxygen से ऐसे हम इनकी बीच में identify नहीं कर सकते हैं इसलिए हम एक नाम देदेंगे HA और HP अब यहां से देखते हैं पहले हम c2 axis apply करते हैं c2 axis क्या होती है जो एक arbitrary axis इस oxygen molecule से होकर vertically गुजर रही है अगर हम इसके through molecule को 180 degrees से rotate करते हैं तो क्या होगा यह HP इदर आ जाएगा यह hydrogen aside आएगा और यह aside जाएगा मतलब हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं ओके अब हम इस पर identity apply करते हैं identity क्या होता है यह molecule को वैसा ही unchanged छोड़ देदी है यानि जो यह molecule था यह as it is रहेगा ओके यानि कि अगर हम इसको नहीं भी apply करते हैं हम simply सिर्फ c2 को apply करते हैं अभी result हमें यही मनला था ओके यानि एक चीज़ क्लियर हो गई कि यह और यह बराबर है दूसरा भी देख लेते हैं अगर हम पहले identity को apply कर देते हैं तो क्या होगा अगर हमने पहले identity operation apply किया तो क्या होगा यह जो molecule है यह unchanged रहे जाएगा यानि कि oxygen HA और यह HB ओके अब हम इस पर C2 axis apply करते हैं यानि इसे 180 degree से ऐसे rotate करते हैं तो क्या होगा यह इस side आगा हो यह side आजाएगा आप देख सकते हैं दोनों ही same है same result हमें मिल ला है तो यानि यह commutive है दोनों commute कर रहे हैं यानि कि यह जो हमने apply किया था वो एकदम prove हो जाता है चलिए अब दूसरा postulate देखते हैं वो क्या है the inverse of each operation is also a member of group inverse किसी भी operation का inverse भी उसी member का हिस्सा इसी group का हिस्सा होता है उसी group का दूसरा member होता है अब inverse क्या होता है कोई भी operation जो हम apply कर रहे हैं अगर हम उसको opposite direction में apply करते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे inverse कहेंगे उस operation का तो इसे अगर हम mathematical form में बोलेंगे तो हम क्या बूल सकते हैं अगर हम A inverse को पहले apply कर रहे हैं और फिर हम A को apply कर रहे हैं सेम हूगा अगर हम A को पहले apply करें और फिर A inverse को apply करें और दोनों ही product किसके बराबर होंगे अगर हम सिर्फ identity operation को apply करती हैं उसके बराबर होगे यानि कि अगर हम माल लीजे C2 inverse axis को पहले अप्लाई करते हैं और फिर हम C2 axis को अप्लाई करते हैं तो इन दोनों का जो result है product है वो किसके बराबर होगा identity के बराबर होगा देखिए इस example की मदद से समझ लेते हैं माल लीजी यह हमारे पास water का molecule है ओके अब इस पर पहले हमने कहा था पहले right से start करते हैं तो अगर हम पहले इस पर C2 inverse axis एप्लाई करते हैं मतलब हम इसको anti-clockwise 180 degree से घुमाते हैं रोटेट करते हैं तो क्या होगा यह side आएगा और यह side जाएगा यानि जो resulting product हमें मिलेगा वो क्या होगा यह ओके अब हम इस पर C2 axis एप्लाई करते हैं मतलब इसे एप्लाई करते हैं तो क्या करेंगे हम इसे clockwise rotate करेंगे तो जो product मिलेगा वो क्या होगा यह वापर स्कूम जाएगा यानि HA side आजाएगा और HB side right अब देखिए यह और यह molecules identical है की नहीं है अगर हम इस पर identity operation apply करते हैं तो क्या होता है यह यही मिलेगा की नहीं मिलेगा मैं क्योंकि identity का मतलब क्या है वो molecule को unchanged छोड़ देता है identity operation तो same product हमें मिलता है तो यानि इन दोनों का product identity operation के बराबर होगा चलिए अब देखते हैं अगला postulate क्या है two elements A and B of a group combines to give a third element C अगर हम दो elements को apply करते हैं A और B को तो इनका combination जो है वो एक third element C देता है जो की उसी group का एक और member है ओके? It means mathematically अगर हम इसे देखते हैं तो क्या कहेंगे हम B को अगर हम B operation को पहले apply करें और फिर A को apply करें तो जो product मिलेगा वो C के बराबर होगा C क्या है? C एक और element है जो उसी group का सदस्य है और यहाँ पर एक और condition है अगर A, B जो product है वो B, A के बराबर है यानि इसको पहले apply किया और फिर इसे किया या फिर इसे पहले किया फिर इसे किया दोनों का product C मिल ला है तो हम इसे क्या कहेंगे? कि यह दोनों ही elements commutative हैं यह दोनों commute कर रहे है एक दूसरे के साथ देखिए इस example की मतबद से समझ लेते हैं यह water का molecule है ओके? अब अब इस पहले C to access apply करते है तो यह क्या करेगी? इसको rotate किया बन 80 degrees है तो देखिए यह exchange हो जाएंगे water molecules यानि कुछ इस तरह का product हमें मिलेगा ओके? अब इस पहले हम sigma xz plane apply करते है sigma xz क्या है? वर्टिकल plane है और जो इस तरीके से molecule को xz plane xz coordinates में एक plane है इस side से जो कि इस molecule को इस type से bisect कर रहा है यानि कि यह जो है यहाँ पर इस type से एक plane present है, ओके? तो यह क्या करेगा? इसकी image इस side बनेगी और इसकी image इस side बनेगी इस तरह से bisect कर रहा है तो जो product हमें मिलेगा वो क्या होगा? यह होगा अगर हम इस पर दूसरा plane sigma yz apply करते हैं तो क्या मिलता है मैं? हमने अगर इस पर sigma yz plane apply किया sigma yz plane कहा होता है? y और z axis के along यानि कुछ इस तरह से होगा यह plane इस तीनों को यह इस तरीके से bisect करते होगा तो इसकी image यहीं बनेगी इसकी image यहीं बनेगी यानि जो product हमें मिलेगा वो क्या होगा? same product हमें मिलेगा यानि हम क्या चकते हैं यही product हमें मिलने वाला है तो इन दोनों का multiplication हमें एक और element दे रहा है जो की इसी group का सदस्य है और यही हमारा क्या था? यही हमारा group postulate था चलिए आप fourth postulate देखते हैं क्या है? किसी भी element को अगर हम उसके original से दुबारा combine करते हैं an element combine with itself then it will give another element of the group यानि कि अगर हम एक operation को दो बार repeat करते हैं तो हमें दूसरा element मिलता है जो की उसी group का सदस्य होता है जैसे कि यह water molecule है और इस पर हम C2 axis apply करते हैं इसे rotate करते हैं 180 degree से तो क्या होता है? इस तरह का product हमें मिलता है अब हम इसे दुबारा से C2 axis apply करते हैं फिर से 180 degree पर rotate करते हैं तो क्या होगा? यह दोनों hydrogen's फिर अपनी position पर वापस महुँच जाएंगे इस तरह से ओके? यानि हमें यह product मिलना है resulting product और अगर हम इस पर sigma yz plane apply करते हैं यानि जो plane इस तरह के से molecule को बीच में से divide कर रहा है तो क्या होगा? इसकी मेरा remains यहीं बनेगी और इसकी यहीं बनेगी यानि जो हमें product मिलेगा वो क्या होगा? यही product हमें same product हमें मिलेगा? तो यानि इन दोनों का product क्या है? sigma yz और यह भी क्या है? इसी group का member है चलिए अब देखते हैं group theory का last postulate क्या है? postulate है every member of the group obeys the associative law of combination जैसा कि maths में होता है आपने देखागा associative law होता है जिसे कि multiplication में follow किया जाता है same way यहाँ पर है अगर हम इस तरह से apply करते हैं यानि अगर हम BC operations को firstly apply करें और फिर A को करें या पहले AB को करें और फिर C को करें हमें same result, same product मिल ला है देखिए इसे water molecules की मदद से consider करते हैं यह water molecule है अगर हमने इस पर पहले C2 axis एप्लाई करी तो क्या होगा? इसे हमने 180 degree पर rotate किया यह H A S side आजाएगा और H B S side पहुंचाएगा यह result मिलेगा अब हमने किस पर क्या किया? Sigma Y Z plane डाला Sigma Y Z plane मतलब इस तरह से plane डाला जो की तीनों molecules को bisect कर रहा है तो क्या होगा? इसकी mirror image यहीं बनेगी यानि हमें यह product मिलेगा अब हमने इस पर Sigma X Z plane अपलाई किया तो यह इसे molecule को इस तरह से bisect करेगा दोनों vertical planes है लेकिन यह इस तरह से है और वो इस तरह से था तो यह molecule को इस तरह से bisect करेगा तो result क्या होगा? इसका mirror image यहाँ बनेगा और इसका यहाँ बनेगा यानि product हमें यह मिलेगा अब दूसरे तरह से हम करते है पहले हमने इस molecule पर Sigma Y Z plane अपलाई किया तो हमें क्या result मिला? As it is मिला फिर हमने इस पर Sigma X Z plane डाला तो क्या होगा? इसकी mirror image यहाँ बनेगी और इसकी यहाँ तो हमें यह product मिला अब हमने इस पर C2 axis अपलाई की इसे 180 degree पर rotate किया तो क्या होगा? यह दोनो molecules, atoms exchange हो जाएंगे तो यानि हमें यह result मिलेगा अब देखिए आप दोनो products सेम है यानि जो water molecule है इसके जो elements है वो क्या है? इस group rule को associated law of combination के rule को follow करते है समझ में आ चुके होंगे, I hope और अगले वीडियो में हम लोग group theory से समधित कुछ और चीज़े समझेंगे क्या order होता है sub class और भी बहुत सारे topics हैं उन्हें understand करेंगे और उसके बाद हम लोग character table के बारे में पढ़ेंगे ओके? थैंक यू